शनिदेव न्याय के प्रतीक हैं, वे हर जातक को उनके कर्मों के अनुसार फल देते हैं। ऐसे में उनके लिए ना तो कोई प्रिय है और ना ही कोई अप्रिय। शनिदेव केवल जातक के कर्मों के अनुसार उन्हें दंड और फल देते हैं। इसी प्रकार से जातक पर शनिदेव का प्रभाव साढ़े साती के समय बहुत अधिक रहता है, जो कि सात सालों तक चलती है। लेकिन साढ़े साती के साथ shani ki dhaiya भी जातक को बहुत प्रभावित करती है। तो आइए जानते हैं कि वर्तमान वर्ष यानी कि 2024 में किन राशियों में shani ki dhaiya चल रही है और इसका प्रभाव कब तक खत्म होगा। वर्तमान वर्ष 2024 में shani ki dhaiya दो राशियों में चल रही है, जिसमें पहली राशि है कर्क और दूसरी है वृश्चिक राशि। इन दोनों राशियों पर shani ki dhaiya 29 अप्रैल 2022 से शुरू हुई थी। इन दोनों राशि के जातकों का जीवन भी कहीं ना कहीं कष्टों में बीत रहा है। इन्हें हर एक कार्य में कड़ी मेहनत के बाद भी फल नहीं मिल रहा। इन जातकों के कार्यों में अड़चनें उत्पन्न हो रही हैं। हालांकि shani ki dhaiya के बाद भी शनिदेव की स्थिति शुभ है, तो इन जातकों को कुछ अशुभ फल प्राप्त नहीं हो रहा है। तो आइए अब जानते हैं कि कर्क और वृश्चिक राशि के जातकों के जीवन से shani ki dhaiya कब खत्म होगी। कर्क और वृश्चिक राशि के जातकों पर 2024 में shani ki dhaiya से परेशानी तो होगी, लेकिन जैसे ही 2025 की शुरुआत होगी इन जातकों को राहत मिलने के आसार नजर आ रहे हैं। ज्योतिषी की माने तो 29 मार्च 2025 के बाद इन दो राशि के जातकों को shani ki dhaiya से राहत मिल जाएगी। तो आइए अब जानते हैं कि shani ki dhaiya के प्रभाव को कम करने के लिए क्या उपाय हैं। shani ki dhaiya के प्रभाव को कम करने के लिए इन दो राशि के जातकों को प्रत्येक शनिवार के दिन सरसों के तेल का छाया दान करना चाहिए। इसके साथ ही ये जातक काले तिल का भी दान कर सकते हैं। यदि ये जातक काले कुत्ते और काले कौवे को खाना खिलाते हैं तो इनके लिए शुभ हो सकता है। शनिवार के दिन इन जातकों को लोहा या फिर काले वस्त्रों का दान भी करना चाहिए। तो इस प्रकार से मार्च 2025 में कर्क और वृश्चिक राशि के जातकों के जीवन से shani ki dhaiya खत्म हो जाएगी। यदि आप इससे संबंधित अधिक जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं तो हमें कमेंट कर कर ज़रूर बताएं। धन्यवाद।